चलिए जानते हैं, आज की देश और दुनिया की सलेक्टिट कामकी और महत्वपूर्ण 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो लाइक जरूर कर दें प्रधानमंत्री मोदी का शपत ग्रहन समारो होगा यादगार, विदेशी महमानों के साथ कई खास महमान होंगे शामिल वीवी पैट में होना चाहिए सुधार, पीचे दंबरम बोले, कांग्रेस ने EVM को नहीं किया खारिज देश में जल्द लागू होगी उपग्रह आधारित इलेक्ट्रोनिक टोल संग्रह प्रणाली, NHAI ने आमंत्रित की वैश्विक बोलियां मनोज जारंगे फिर आमरण अनशन पर बैठे, बोले, इस बार मराठा आरक्षन नहीं मिला तो महराष्ट्र विधानसभा चुनाव लड़ूंगा अखिलेश यादव, विधानसभा सीट छोड़ेंगे, अब दिल्ली की राजनीती करेंगे, 36 सांसदों से मीटिंग के बाद किया एलान वारानसी से आए भाजपा प्रतिनिधी मंडल ने पीए म मोधी को सौपा, चुनावी जीत का प्रमान पत्र भावुक हुए प्रधान मंत्री अयोध्या जीते सपा सांसद बोले, यहां मोधी जी भी हारते, भाजपा को हराकर चर्चा में आए अवधेश प्रसाद बोले, उनका घमंड चूर हुआ महाराष्टर में खेला, NDA में शामिल होना चाहते हैं, ठाकरे खेमे के दो लोग सभा सदस्य, शिंदे के करीबी नेता का बड़ा दावा दिल्ली में पानी पर संग्राम, आतिशी बोली, हिस्से का पानी नहीं छोड़ रहा, हर्याणा बीजेपी ने की विशेश सत्र की मांग CPP चीफ बनी सोनिया, कहा अपने नाम पर जनादेश मांगने वाले PM मोधी नेत्रित्व का अधिकार खो चुके हैं नीट यूजी ग्रेस मार्क्स की जांच के लिए कमेठी गठित, 1500 से अधिक उम्मीदवारों के अंकों की होगी समीक्षा PM के शपत ग्रहन समारोह में UP से शामिल होंगे 900 भाजपा नेता, हारे हुए प्रत्याशी भी हुए आमंत्रित ममता बोली, इंतजार करें, कुछ दिन बाद इंडिया गठबंधन सरकार बनाएगा, कहां? NDA सरकार अवैध है, कौन जानता है 15 दिन में क्या होगा? भाजपा के अयोध्या हारने की कई वज़ह, राम मंदिर में उलजी पार्टी, सपा की रणनीती ने बिगाड़ा खेल PM मोदी ने कांग्रेस पर बोला हमला, कहा कांग्रेस की खटा-खट, कीम ने देश को किया भ्रमित, जनता पर्ची लेकर खड़ी है हमें 24 घंटे, 365 दिन लोगों के बीच रहना होगा, कांग्रेस कारे समिती की बैठक में बोले मलिक आरजुन खर गे जम्मू कश्मीर में जल्द होंगे विधान सभा इलेक्शन, चुनाव चिन्ह आवंटन के लिए एक्टिव हुआ चुनाव आयोग महाराष्टर में बारिश बिजली से एक हफते में आठ की मौत, राजस्थान में तूफान से चार की जान गई, आज भी 40 से 50 किलोमीटर की रफतार से हवाएं चलेंगी रिजल्ट के 48 घंटे में यूपी सरकार के बड़े एक्शन, 13 जिलों में 16 एंकाउंटर, 61 पुलिस कर्मी सस्पेंड, जल्द वैकेंसी निकालने का आदेश इंडिया गठबंधन ने नीतिश कुमार को दिया था, पी एम पद का ओफर, जे डियू के बड़े नेता ने किया खुलासा मंत्री बनाने वाले फर्जी फोन कॉल से सावधान रहें सांसद, पी एम मोधी ने सरकार गठन पर चल रही, अटकल बाजी पर ली छुटकी ही दे देना था इस्तीफा, चुनाव में सबसे खराप्रदर्शन के बाद एक्शन में मायावती, बदला बीएसपी का पुराना सिस्टम, दिल्ली में तीन दिन लू का यलो अलर्ट चलेगी धूल भरी आंधी, पारा जाएगा पैंतालीस डिग्री के पार, महाराष्ट्र म हार पर बोले, देवेंद्र फड़नवीस, दल बदल पर NDA नेताओं ने सियासी चर्चाओं को दिया विराम, एक सुर में बोले, हम मोधी सरकार के साथ, आज नरेंद्र मोधी तीसरी बार प्रधानमंत्री पत की शपत लेगे, सुरक्षा में पैरा मिलिटरी की पांच कंपन ने नीट परिक्षा को रद्ध करने की मांग की, राज्य के छात्रों के साथ अन्याय का आरोप कांग्रेस बोली, इस लोगसभा चुनाव में प्रधानमंत्री की नैतिक हार हुई, इंडिया गठ बंधन के लिए परिणाम मनुबल बढ़ाने वाला बिहार के कई जिलों में लू का यलो अलर्ट, 18 जिलों में पारा चालीस के पार, 4 डिग्री तापमान बढ़ने के आसार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे नरेंद्र मोदी की पाकिस्तानी बिजनेसमैन ने की जमकर तारीफ कहा, भारत ही नहीं पूरी दुनिया के लिए है बेस्ट नीट एक्जाम में दिल्ली सरकार के स्कूलों के बच्चों ने तोड़ा रिकॉर्ड आतिशी का बड़ा दावा भारत ने मई में 722 करोड रुपए का सोना खरीदा, पूरी दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा खरीदार, स्विटजर लैंड इसमें टॉप पर महिला कॉंस्टेबल को सपोर्ट करने वालों पर भड़कीं कंगना बोली, इनकी मानसिक्ता अपराधियों वाली, ऐसे लोग रेप और मर्डर का भी समर्थन करते होंगे दो दिनों तक शपत ग्रहन, फिर नए अध्यक्ष का चुनाव, 15 जून से शुरू हो सकता है, 18 वी लोकसभा का पहला सत्र बाबाराजम का दिमाग सही नहीं है, USA से हार के बाद पाकिस्तानी क्रिकेटर ने की भारी बेईज्जती कांग्रेस नेता दिगविजय सिंह ने बीजेपी को बहुमत न मिलने पर कसा तंज कहा, ये लुली लंगडी सरकार बनेगी कांग्रेस संसदिये दल की नेता चुनी गई सोनिया गांधी, सांसदों ने एक सुर में किया समर्थन ना हारे थे, ना हारे हैं, हम विजय को पचाना जानते हैं चुनाव नतीजों पर, पी-एम मोदी का विपक्ष को जवाब दिल्ली में कन्फ्यूजन, पंजाब में अधूरे वादों से पिछडी आम आदमी पार्टी, ड्रग्स की वज़ह से मान सरकार से नाराजगी, केजरिवाल की इमेज को जटा भारतिय सेना के कंधे मजबूत करने के लिए मिले नए 433 युवा सैन्य अधिकारी, परेड में उत्तरा खंड के रुत्बा कायम नीतीश कुमार के पास 4 जून को आया था पी-एम पद का उंफर, हमारे पास सबूत भी है जे डियू का कांग्रेस पर पलटवार उदैपुर में अगनिवीर भरती रैली, बड़ी संख्या में युवा होंगे शामिल, हर रोज करीब 1000 उम्मीदवारों का टेस्ट लिया जाएगा दोस्तो आज की खबरों में बस इतना ही, इसी तरह हर रोज काम की खबरे जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहे हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिये गए इस लाल बटन को दबाए और साथ ही इस घंटी को भी दबाए ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके